Hello friends, welcome to my official YouTube channel study material A to Z. Guys, आज किस वीडियो में हम बात करेंगे आपके आर्टली सेंटर जो नासिक के आपके 107 पोस्ट पे जो भर्ती निकली थी उसके Form Reject के बारे में, क्योंकि काफ़ी सारे अभ्यर्थी लगातार कमेंट कर रहे थे कि सर अगर हमारे पास Employment Exchange नहीं डालते हैं तो क्या फॉर्म अपना रिजेक्ट हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों ये सारी चीज़ें आपको इम्पोर्टेंट जो भी आपका नोटिस है उसके रिगार्डिंग ही बताई जाएगी। और आपके बहुत सारे कैंडिडेट है सर हम एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ नहीं डालें और आपका जो ये एक्सचेंज है वो अगर नहीं डालते हैं तो फॉर्म एक्सेप्ट हो जाए तो हम डाल दें। काफ़ी सारे कैंडिडेट बोल रहे हैं और आप अगर Employment Exchange बनवाना चाहें तो क्या बनवा सकते हैं, तो सारी जानकारी वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो जो भी कैंडिडेट नए आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों ग्रुप सी की हर भर्ती की अपडेट आपको सबसे पहले चैनल पे की जाती है अपडेट। दोस्तों आप अभी तक टेलीग्राम पे नहीं जुड़े हैं तो इस पे आपको ऑफलाइन फॉर्म जो कि यहाँ पे मैंने सेंड कर दिया है या फिर कोई भी नोटिफिकेशन है वो आपको इसमें मिल जाता है, तो यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं डायरेक्टली आप। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने टेलीग्राम का भी लिंक आपको प्रोवाइड करवा दिया है। अगर आपका कोई भी डाउट रहता है तो यहाँ पे आपके लिए डाउट ग्रुप भी बना हुआ है, तो आप आसानी से आकर यहाँ पे भी ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप मेरे से बातचीत करना चाहते हैं तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने Instagram का लिंक डाल दिया है, यहाँ पे फॉलो करने वाले कैंडिडेट और यहाँ पे जब लाइव आते हैं तो आप सभी को नोटिफिकेशन वगैरह आपको यहाँ से अपडेट मिल जाता है अगर आपने फॉलो कर रखा है। दोस्तों मैं आपको सारी चीज़ें आपके नोटिफिकेशन अकॉर्डिंग बताऊंगा और यहाँ पे आपके लिए एक इम्पोर्टेंट चीज़ मेंशन की गई है। आपके यहाँ पे इस नोटिफिकेशन में कहीं पर भी मेंशन नहीं किया गया है कि आपका फॉर्म अगर आप Employment Exchange नहीं डालते हैं तो आपका Form Reject किया जाएगा। बट दोस्तों आपके लिए वीडियो कंप्लीट देखेंगे तो सारी जानकारी यहाँ पे आपके लिए अप्लीकेबल रहेगी। ये आप काम कर देंगे, सिग्नेचर वगैरह वाला कोई प्रॉब्लम नहीं है, जहाँ पे प्रॉब्लम है वो चीज़ें आपके लिए बता देते हैं। दोस्तों एक जो डी ऑप्शन दिया गया है इसमें आपको करेक्ट मेंशन किया गया है कि एप्लीकेशन अगर आपकी जो डेट यहाँ पे लिखी गई है 21 जनवरी 2022 से, तो आपको इससे पहले पहले आपको अप्लाई करना होता है कि आपके कोशिश यही करनी होती है कि आपका जो टाइम ड्यूरेशन दी गई है उससे 5 दिन पहले और 5 दिन आफ्टर, यानी जो आपका स्टार्ट होता है उसके 5 दिन आफ्टर दोस्तों आपको फॉर्म स्टार्ट करने चाहिए भेजने, और आपको 5 दिन पहले जो है अपना फॉर्म सबमिट करवा देना चाहिए।
ताकि आपके कोई भी दिक्कत ना आए। लेकिन एक चीज़ और भी लिखी गई है कि अगर आपका फॉर्म अनकम्प्लीट पाया जाता है, यानी दोस्तों उसमें आपका ऑप्शन है Employment Exchange, अगर आप वो नंबर वगैरह नहीं डालोगे तो आपका Form Reject किया जाएगा। और अगर आप एलिजिबल नहीं हैं, अपनी एज वगैरह को अच्छे से मेंशन नहीं करते हैं, अपनी आपकी जो डीओबी है वो अगर मिसमैच होती है तो दोस्तों आपको यहाँ पर भी Form Reject किया जाएगा। हालांकि बहुत सारे कैंडिडेट के कमेंट थे कि सर हम Employment Exchange नहीं डालें तो क्या हमारा Form Reject किया जाएगा, तो स्पष्ट इन्होंने कहा है बिल्कुल दोस्तों आपका Form Reject किया जाएगा, कोई भी आपकी एक्सक्यूज़ नहीं चलने वाले हैं। तो इस चीज़ को आप सभी कैंडिडेट ध्यान रखिएगा। Employment Exchange दोस्तों आप अपने डिस्ट्रिक्ट का बनवाना ही पड़ेगा और आप दोस्तों जिस भी यहाँ पे अपने ई मित्र कैफ़े वगैरह वहाँ पे जाकर पता कर लीजिए क्या ऑनलाइन बनता है या फिर कहाँ से क्या प्रोसेस होती है, तो आप उसको बनवा सकते हैं। अगर आप दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट बात करते हैं, आपका जो सवाल है कि आप अगर एक चीज़ और भी होती है कि आपकी जो डाक टिकट होती है वो भी आपको डालना है पाँच रुपये का, अगर ये भी नहीं डालोगे तो भी फॉर्म आपका एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। ये चीज़ तो आपको सबसे ज़्यादा इनिशियली दोस्तों ध्यान में रखनी है। उसके बाद आपकी जो फोटोग्राफ है, अगर आपने फोटोग्राफ का जो है एप्लीकेशन और ये सारी चीज़ें मैंने आपको फॉर्म को भर के अच्छे से बताया था दोस्तों, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। बहुत अच्छा रिस्पॉन्स था, आप सभी को दिल से thank you. और दोस्तों आपका वीडियो हमारा दोस्तों अच्छे से आपका रनिंग में चल रहा है। और आपके लिए यहाँ पे दोस्तों एप्लीकेशन के बाद एक चीज़ ये है कि आपका अब एग्ज़ाम सेंटर कहाँ पे रहेगा, आपके एग्ज़ाम कब होंगे और आपकी ये ड्यूटी कैसी है। और दोस्तों आपके सारे जितने भी कमेंट बचे हैं ये आपके मैं लूँगा नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि मैंने ये सिर्फ आपका ये जो फॉर्म है वो एक्सेप्ट और रिजेक्ट को लेकर ही एक जो है अलग से वीडियो हो जाए, क्योंकि जो कैंडिडेट सर्च करें तो उनको भी ये सारी चीज़ें पता चल सके। तो दोस्तों ये आपका एप्लीकेशन फॉर्म मैंने टेलीग्राम पे फॉरवर्ड कर दिया है, तो आप जो टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक भी आपको प्रोवाइड कर दिया है। और दोस्तों यहाँ पे आपको एम्प्लॉयमेंट जो ये जो कार्ड दे रखा है, क्योंकि आपका जो ऑफलाइन फॉर्म होता है ऑनलाइन फॉर्म होता है, इसमें एक डिफरेंस दोस्तों नोट करना होता है कि जो ऑनलाइन फॉर्म होता है उसमें आपको स्टार लिखा होता है, वही फॉर्म जो अगर आप एक्सेप्ट करते हैं यानी आप उसको अप्लाई करते हैं तो आपका फॉर्म आगे सबमिट हो जाता है। लेकिन जो ऑफलाइन फॉर्म होता है उसमें जितने भी ऑप्शन दिए गए हैं वो आपको बिल्कुल ये फिलअप करने होते हैं, ये आपके डॉक्यूमेंट हैं, वो सारी चीज़ें आपको सेंड करनी ही होती है।
तभी जाकर जो दोस्तों, क्योंकि आपको जितने भी आप डॉक्यूमेंट यहाँ पे अगर अप्लाई कर रहे हैं तो उनकी आपके पास कॉपी जो वहाँ पे सेंड करनी होगी, तो तभी आपको फॉर्म अप्लाई करना है। ऐसी गलती बिल्कुल भी मत कर देना कि आपका फॉर्म एक्सेप्ट हो जाएगा। तो दोस्तों इस चीज़ को आपको बिल्कुल भी ध्यान में रखना है। तो गाइज यही आपको अपडेट करना था। काफ़ी सारे कैंडिडेट के लगातार कमेंट आ रहे थे तो रिजेक्ट को लेकर। तो बस दोस्तों अगर इतनी गलती नहीं करते हैं तो आपका फॉर्म एक्सेप्ट कर लिया जाएगा और आपके आगे की जो प्रोसेस होगी, आप चैनल पे जुड़ जाइए, सब्सक्राइब कर लीजिए, आगे की नेक्स्ट प्रोसेस लगातार आपको अपडेट करते रहेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।